गाइस रिसेंटली रियलमी ने चाइना के अंदर रियलमी 11 सिरीज को लोंच किया है तीन स्मालफ फॉन इसमें आते हैं रियलमी 11, 11 1 PROS अब तीनों स्मारफ फोन की चैनींज प्राइजिंग हम ओलरी प्रिवियस वीडियो में इसकस कर चुके हैं लेकिन इंडियन प्राइजि में आने वाला है इन वन वर्ड प्राइज एक बार फिर से रियलमी के नंबर सिरीज की बढ़ने वाली है रिजन सिंपल सा इस बार इस स्मार्टफोन सिरीज में हमें फीचर्स काफी माइंड ब्लॉइंग देखने को मिल जाते हैं वैसे आपको वीडियो पसंदारा है लाइक क को स्योकेस करने वाली है जिसमें फैंट्स वह besically 200 Megapixel की केपेबिलिटी को स्यूकेस करेंगे बट रियलमी 11 सेरीज के स्मार्टफोन इंडिया में आपको 16 में के स्लाइटली बात देखने को मिलेंगे में भी गई ये स्मार्टफोन इंडियर मार्केट में आपको में मंत के एंड में देखने को मिलने वाले हैं अब दोस्तों स्पेस्टिफिकेशन की तरफ आते हैं Realme 11 Pro Plus स्मार्टफोन में MediaTek Dimensity 7050 प्रोसेसर दिया गया है सेम प्रोसेसर गयज Realme 11 Pro स्मार्टफोन में भी देखने को मिलता है इन चोड रियलमी 11 Pro स्मार्टफोन में आपको प्रफोमेस में काफी बड़ा इंप्रूमेंट देखने को मिलेगा अगर आप उसके प्राइस सेगमेंट को कंसीडर करोगे लेकिन गाइज Realme 11 Pro प्लस स्मार्टफोन में performance और बेटर हो सकती थी वैसे दोनों स्मार्टफोन में LPDDR 4X RAM और UFS 2.2 Storage का स्पोर्ड मिलता है और दोनों ही स्मार्टफोन वीद वोक्स Android 13 बेस्ट Realme UI 4.0 पर देखने को मिलेंगे सेकेंड दोनों स्मार्टफोन में इस बार डिस्पले बिल्कुल सिमलर मिलते है 6.7 इंचेस का एक Full HD Plus Curved MLED पैनल दिया गया है जो की HDR10 Plus Certification के साथ आता है और यहां पर फ्रेंट्स आउड़ोर विजिबिलिटी भी आपको सही देखने को मिल जाएगी विकोज 950 नीट्स की Peak Brightness मिलने वाली है इसके लावा सबसे इंट्रेस्टिंग पार्ट इस बार Realme 11 सिरीज में हमें केमरा डिपार्टमेंट देखने को मिलता है विकोज Realme 11 Pro स्मार्टफोन के अंदर डूल केमरा का सेटप मिलता है जिसमें 100 मेगा पिक्सल का एक OIS केमरा दिया गया है जो कि फ्रेंट्स 4K पर 30 fps तग मेक्स वीडियो शूट कर सकता है लेकिन Realme 11 Pro स्मार्टफोन की बात करें तो यहां पर गाईज इस बार 200 मेगा पिक्सल का सेमसिंग का लेटेस्ट HP3 सेंसर दिया गया है जो कि फ्रेंट्स अगेन ओप्टिकल इमेज स्टेबलाजेशन के साथ आता है और इसमें भी आप 4K पर 30 fps तग मेक्स वीडियो शूट कर पाऊगी जहां पर आपको स्टेबलाजेशन पर बेटर देखने को मिलेगी बट इससे भी इंट्रेस्टिंग चीज यह है कि Realme 11 Pro स्मार्टफोन में इस बार आपको 20x मून मोर्ट देखने को मिलता है जो कि मिटरेंज सेग्मेंट में एक काफी बड़ा फीचर हो जाता है वेसे फेंट्स कंजूमर का क्या ओपिनियन रहता है इस स्मार्टफोन को लेकर वो ज़्यादा मेटर करेगा यहींपे अगर फंसाइड सेल्फी की बात करें तो Realme 11 Pro स्मार्टफोन में 16MP का सेल्फी शूटर दिया गया है और Realme 11 Pro स्मार्टफोन में इस बार सेंटर पंचोल कटाउट के साथ 32MP का सेल्फी शूटर दिया गया है लाश्ट पॉइंट गाईज दोनों स्मार्टफोन के बेटी डिपार्टमेंट की बात करें तो ये वला पार्ट आपको काफी ज़्यदा पसंद आने वाला है बिकोज Realme 11 Pro स्मार्टफोन में 5000 mm की बड़ी बैटary दे गया है और सेम बैटरी किपेस्टी Realme 11 Pro प्लस смार्टफोन में भी मिलती है लेकिन गाईज Realme 11 Pro स्मार्टफोन में 67V fast charging का स्पोर्ट मिल जाता है और Yalmi 11 Pro Plus स्मार्टफोन में इस बार 100 वोट फार चार्जिंग का स्पोर्ट दिया गया है और इससे स्मार्टफोन को आप 25-30 मिनट्स में फुल चार्ज कर पाओगे So that's it guys आज के इस वीडियो में तना ही Hopefully आपको आज के वीडियो पसंद आए होगा